देखो, बाबा साहब ने Aryan Invasion Theory को जो है वो एक साइंटिफिक तरीके से समझा। तो सवाल आता है, आ, हिंदू कौन है? तो ज्योतिबा साहब फुले साहब ने कहा है कि हिंदू जो है वो ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई कृत्रिम, मतलब आर्टिफिशियल आइडेंटिटी है, उनका गेम प्लान है कि जो नकारात्मक सामाजिक तत्व ज्ञान है वो मनुस्मृति से आता है। तो अगर हमको मनु, मनु को काउंटर करना है तो भारत में बुद्ध को लाना पड़ेगा। और बाबा साहब ने बोला कि अगर भारत में जनतंत्र चाहिए, लोकतंत्र चाहिए, तो एक ऐसा डॉक्टर चाहिए कि जो डॉक्टर भारत का जो शरीर है उसको वो साफ करेगा। और एक ही डॉक्टर है जो भारत की जो, भारत में जो गंदगी उसको साफ कर सकता है, वो है भगवान बुद्ध।
जय भीम एवरीवन। आज हम Nagpur में हैं। संतरों से जो है Nagpur फेमस है। Nagpur एक और चीज़ के लिए भी फेमस है, दीक्षा भूमि, जहां बाबा साहब ने 1956 को कन्वर्ट किया और Nagpur को जो है बदल डाला। आज जो है Nagpur काफ़ी बदल गया है पहले के मुकाबले से। और यहाँ पे जो एक रेजिस्टेंस देखने को मिलता है, एक कल्चर देखने को मिलता है Buddhism का। आइडेंटिटी आपको सड़कों पे दिखेगी, यहाँ की दुकानों पे दिखेगी, यहाँ के जो है बड़े-बड़े घरों में दिखेगी। तो वो किस तरीके से डेवलप हुआ तो इस बारे में हम जानेंगे और Buddhism का सिग्निफिकेंस जानेंगे। तो आज की खास मुलाकात में हमारे साथ हैं Mangesh Dahiwale, जो अपनी 24 की उम्र में सिविल सर्विस एग्जामिनेशन को पास किए और, अ, 2004 तक जो है, अ, सेवा दी, 100 से ज़्यादा जो है लेक्चर किए हैं Buddhism पे और 20 जो है डॉक्यूमेंट्रीज बनाई हैं। तो काफ़ी ज़्यादा जो है रिच नॉलेज है Buddhism के बैकग्राउंड पे। तो हमने सोचा कि, अ, कौन ऐसा पर्सन मिल सकता है जो Buddhism पे इतना सारा नॉलेज रखता होगा और जो अवेलेबल भी हो Nagpur में। तो thank you so much कि आपने जो है, अ, हमको मौका दिया interview.
Welcome Manish ji.
तो मैं Nagpur में आया, मैंने देखा कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है असर्शन है, अ, जो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं जो बुद्धिस्ट में कन-, Buddhism में कन्वर्ट किया उन्होंने। तो बाबा साहब ने कन्वर्ट क्यों किया Buddhism के अंदर, मैं ये जानना चाहता हूँ। और धीरे धीरे जो है बाबा साहब का थॉट किस तरीके से डेवलप हुआ 20 सालों में, जब उन्होंने कहा कि मैं जो हूँ हिंदू धर्म में पैदा हुआ हूँ लेकिन हिंदू धर्म में नहीं मरूंगा। उसके बाद मास कन्वर्जन करते हैं 1956 में। तो ये जर्नी जो बाबा साहब का था Hinduism से Buddhism का, वो किस तरीके से डेवलप हुआ?
बाबा साहब ने लिखित में ऐसा प्रमाण दिया है कि जब वो 16 साल के थे तब से वो बौद्ध धर्मीय थे, तभी से उनको बौद्ध धर्म के बारे में आकर्षण हुआ था। और वो बात जो है वो 1909 की बात है, जिस वक्त बाबा साहब ने मैट्रिकुलेशन का एग्ज़ाम पास किया था, उस वक्त दादा केलुस्कर नाम के एक उनके शिक्षक थे जो सत्यशोधक समाज से आते थे। और सत्यशोधक समाज के आने के समाज से वो जब आते थे, जिसको महात्मा फुले साहब ने उसको बनाया था, तो उन्होंने बाबा साहब को जो है छोटे भीम को 1909 में जब वो 16 साल के थे तब बुद्ध की जीवनी उनको दी थी। और बाबा साहब बाद में ऐसा कहते हैं कि उस जीवनी का उनके ऊपर इतना प्रभाव पड़ा कि उन्होंने कम आयु में ही जो है वो बौद्ध बुद्ध को अपना गुरु मानना शुरू किया था। अगर हम बाबा साहब के जो फैमिली है उसका अगर हम कल्चरल बैकग्राउंड देखेंगे तो वो हिंदू नहीं था ऐसा हम कह सकते हैं, क्योंकि उनके जो पिताजी थे वो थे कबीर पंथ से आते थे और कबीर के दोहे जो है वो बाबा साहब के घर में जो है वो गुनगुनाए जाते थे। तो बाबा साहब के अंदर जो है वो जो प्रभाव था वो संत साहित्य का प्रभाव था, संत धर्म का प्रभाव था, जिसमें सदगुरु कबीर जो है वो उनका बहुत बड़ा प्रभाव बाबा साहब के ऊपर था। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि बहुत कम आयु में बाबा साहब जो है वो बौद्ध थे और उसके काफ़ी प्रमाण हमें मिलते हैं कि उन्होंने कम आयु में जो है वो बौद्ध धर्म को पढ़ना शुरू किया था। तो जैसे बाबा साहब 1913 में बॉम्बे से न्यूयॉर्क गए एमए पढ़ने के लिए, बाद में पीएचडी करने के लिए इकोनॉमिक्स की, तब उस वक्त रामचंद्र बनौदा करके एक हिंदी उनका बायोग्राफर था, वो कहता है कि बाबा साहब ने उन्होंने उन, उनको बताया कि जब वो न्यूयॉर्क जा रहे थे तो अपने साथ जो है बौद्ध धर्म की काफ़ी किताबें वो लेके गए थे। 1913 की बात है। और जब बाबा साहब कोलंबिया विश्वविद्यालय में पढ़ने गए तो अभी एक नया एविडेंस आया है कि उस वक्त वो जो है वो बौद्ध धर्म को पढ़ते थे और सोचते थे कि ये जो बौद्ध धर्म है ये मेरे लोगों को मुक्ति का एक बहुत बड़ा मार्ग साबित होगा। और कुछ किताबें मिलती है बौद्ध धर्म की जहाँ पे बाबा साहब के हाथ के हस्ताक्षर है 1915 के, जिससे ये साबित होता है कि उस वक्त भी बाबा साहब जो है बौद्ध धर्म पढ़ते थे। फिर उसके बाद हम बाबा साहब के जीवन को आगे बढ़ते हुए देखते हैं तो बुद्ध के बहुत सारे रेफरेंस उनके अपने को अपने उनके लेखों में मिलते हैं। जो समता पाक्षिक था उसमें बाबा साहब Ambedkar ने उन्नीस सौ अट्ठाईस में अट्ठाईस में ये बात कही कि इस देश के अंदर अगर कोई ऐसा धर्मवीर पैदा हुआ है जिसने अस्पृश्यता को और जाति धर्म के ऊपर बड़ी बड़ा कठोर ऐसा आघात किया है, वो है वो धर्मवीर है गौतम बुद्ध।
फिर हम लोग महाड़ में देखते हैं तो बाबा साहब जो है महाड़ सत्याग्रह के बाद महाड़ को लग के जो बौद्ध गुफाएं हैं वहाँ पे अपने अनुयायी के साथ गए हैं। अजंता एलोरा में बाबा साहब थर्टीज़ में गए हैं। और जब बाबा साहब ने धर्मांतर की घोषणा की येवला में, उसके बाद जो कॉन्फ्रेंस रखी थी दादर बॉम्बे में उन्नीस सौ, नाइनटीन थर्टी सिक्स में, वहाँ पे हजारों की तादाद में लोग आए थे। ऐसा कहते हैं कि दस हज़ार लोग आए थे। उस दस हज़ार की तादाद में जब बाबा साहब ने भाषण दिया कि मुक्ति कौन पथ है, किस दिशा में हमारी मुक्ति है, उस दिशा में मुक्ति के बारे में बात करते हुए बाबा साहब ने उस भाषण के अंत में कहा कि आज मैं तुम्हें एक संदेश दूंगा जो आपको अपने ध्यान में रखना है, बी your own light, जो तथागत ने महापरिनिर्वाण सूत्र में किसको दिया था? आनंद को दिया था। बोले आप ये बात ध्यान में रखिए। तो इंडिकेशन जो थे वो पहले से मौजूद थे।
जैसे कि आपने कहा कि बाबा साहब जो है कबीर पंथी थे पहले, तो फिर बाबा साहब अगर कबीर पंथी थे तो बाबा साहब ने फिर क्यों कहा कि मैं हिंदू धर्म में पैदा हुआ था?
देखिए क्या है कि बाबा साहब ने जब अपनी राजनीतिक, अ, मतलब ना राजनीति की शुरुआत की तो उन्होंने पहला जो उनका ये था, बड़ा सुंदर शब्द है वो अंग्रेजी में, कि the corner stone of my politics is that we are not Hindus. क्या बोला था बाबा साहब ने कि मेरी जो राजनीति है उसकी नींव ये है कि हम हिंदू नहीं है।
हम्म।
ठीक है। और बाबा साहब ने मराठी में ऐसे कहा था कि मैं खुद को हिंदू बोल के मरूंगा नहीं।
हम्म।
तो बाबा साहब तो पहले से ही जो है वो हिंदू धर्म जो है उससे, उसके प्रभाव से बाहर थे। जैसे ज्योतिबा फुले है, उन्होंने नया धर्म बनाया था, सत्यशोधक धर्म। और जो रामजी बाबा साहब के जो पिताजी थे वो सत्यशोधक थे। तो बाबा साहब के ऊपर जो है काफ़ी जगह पे इसका रेफरेंस है, क्योंकि रामजी जो है, रामजी, आ, सकपाल Ambedkar, ये बहुत एक्टिव थे सोशल मूवमेंट में।
इसका रेफरेंस कहाँ से आता है? मतलब इसके बारे में ज़्यादा हम्म।
हम दो आदमी जिन्होंने बाबा साहब के ऊपर जो बड़े संस्कार किए, दो आदमी है, एक है रामजी सकपाल जो अंग्रेजी के शिक्षक थे, हेडमास्टर थे, और बाबा साहब की अंग्रेजी जब वो छोटे थे बहुत अच्छी थी। बाद में दूसरे दादा केलुस्कर, ये दादा केलुस्कर ज्योतिबा फुले साहब के मित्र थे और जो बाबा साहब को जो है हरदम गार्डन में मिलते थे और उनके साथ वार्तालाप करते थे। वही शख्स है कि जो बाबा साहब को सयाजीराव महाराज के पास लेके गए और सयाजीराव महाराज के ऊपर भी सत्यशोधक धर्म का बहुत बड़ा प्रभाव था। यहाँ तक प्रभाव था सत्यशोधक समाज और बुद्ध धर्म का भी कह सकते हैं कि 1910 में ही बड़ौदा में सयाजीराव महाराज ने बुद्ध की मूर्ति लगा दी थी। 1910 की बात है। तो आप ये सोचिए कि बौद्ध धर्म जो तो है वो बौद्ध धर्म जो है वो भारत से भारत में आना शुरुआत हुई थी। जैसे बाबा साहब 1920 में मानगांव में जो कॉन्फ्रेंस हुई थी, जो शाहू महाराज ने रखी थी, उस कॉन्फ्रेंस में 1920 में एक बहुत बड़ी हस्ती मौजूद थी जिसका नाम है भिक्षु बोधानंद, जो 1914 में ही बौद्ध बन गए थे। वत्सल सुत्त जो जाति के ऊपर टीका करता है, वो जो सुत्त है वत्सल सुत्त, वो पढ़ने के बाद ये जो बोधानंद जो है वो भिक्षु बन गए थे और वो बाबा साहब को 1920 में मिले थे। और जब हम बात कर रहे थे बाबा साहब और बौद्ध धर्म के संपर्क की, एक यूपी में एक बहुत बड़े विद्वान थे पाली के, उनका नाम था ईश्वर दत्त मेधार्थी, कानपुर से आते थे और उनका नाम था ईश्वर दत्त मेधार्थी विद्यालंकार।
तो उत्तर प्रदेश में भी जो है एक मूवमेंट चल रहा था उस टाइम पे।
वहाँ पे कुछ एक अपने स्वामी अच्युतानंद थे। स्वामी अच्युता अच्युतानंद कहते थे कि हम जो है हिंदू से पहले है, हम आदि हिंदू है। तो एक आदि हिंदू का मूवमेंट जो है वो वहाँ पे चला, जो कहता था कि हम हमारा जो आद्य पुरुष है वो है बुद्ध, हम वेदों की परंपरा से नहीं आते हैं, हमारी जो परंपरा है वो बुद्ध से शुरू होती है, संतों में आती है, संत धर्म आता है और हमारी एक अलग परंपरा है। वहीं से मूल निवासी का कंसेप्ट डेवलप हुआ है यूपी से। तो उसके जो जनक है मूल निवासी जो ये संकल्पना, उसके जो जनक है वो है बोधानंद जी, वो है स्वामी अच्युतानंद, वो है ईश्वर दत्त मेधार्थी ने भी उसका जिक्र किया है। और सबसे बड़ी एक बात थी जो कोलीवार समाज से आते थे, चंद्रिका प्रसाद जिज्ञासु, तो उस वक्त ये जो शब्द है मूल निवासी और बहुजन उस वक्त प्रचलित था। तो बाबा साहब जो है जो यूपी में आंदोलन चल रहा था उसके बहुत करीब से संपर्क में थे, इतने संपर्क में थे कि जो ईश्वर दत्त मेधार्थी है, जब बाबा साहब दिल्ली में थे वाइसराय काउंसिल में, तब ईश्वर दत्त मेधार्थी बाबा साहब के पास आके उनको पाली भाषा का ज्ञान देता था। और बाबा साहब का पाली भाषा का ज्ञान इतना सखुल था कि उन्होंने तो आप जानते होंगे पाली में डिक्शनरी भी लिखी, और डिक्शनरी लिखने के लिए आपको जो है उस भाषा का बहुत गहराई से ज्ञान होना जरूरी होता है। तो बाबा साहब को हम आधुनिक भाषा में ये भी कह सकते हैं त्रिपिटकाचार्य, जिन्होंने बौद्ध धर्म के जो सूत्र है उसका बहुत गहराई से, बहुत गहराई से अध्ययन किया था। इतना गहराई से अध्ययन किया था कि उनको जो मैंने अपने आंखों से देखा है सूत्रों की लिस्ट, उनके रेफरेंसेस, उसके नोट्स, तो एक बहुत गहरे विद्वान थे। और बाबा साहब जो बौद्ध धर्म पढ़ते थे वो, जैसे मैंने कहा कि बहुत कम आयु से ही उनको बौद्ध धर्म के बारे में लगा था, जिसके बहुत सारे जो है उदाहरण आज हमको मिलते हैं।
1936 में मुक्ति कौन पथे का जो स्पीच बाबा साहब एंड करते हैं, मुक्ति कौन पथे वाला, कि बी दाई ओन लाइफ अति दीपो भव। बट उसके बाद जो बाबा साहब का एकदम डिसीजन होता है एंड में जाके कि Buddhism में कन्वर्जन करना है, तो वो आगे और फर्दर कैसे डेवलप करता है, वो इतना ठोस रूप किस तरीके से लेता है?
जैसे मैंने कहा कि बाबा साहब Ambedkar चालीस के दशक में जो है वो पाली पढ़ रहे थे और पाली में वो डायरेक्ट सूत्र पढ़ सकते थे।
और जो नया एविडेंस आया ये बोलता है कि बाबा साहब Ambedkar संस्कृत में भी माहिर थे। तो बाबा साहब को जो क्लासिकल बुद्धिस्ट टेक्स्ट है उसको पढ़ने के लिए तकलीफ नहीं होती थी, वो डायरेक्ट पढ़ सकते थे। तो बाद में बात आती है फोर्टीज़ में जो है वो भारत में शुरुआत हुई कि भारत आज़ाद होगा, मतलब जो पावर है वो भारतीय लोगों के पास आएगा, ट्रांसफर ऑफ पावर, हस्तांतरण होगा। सवाल ये था कि किसको क्या मिलेगा, वो तो तय हुआ था कि भारत भारत के लोगों के पास सत्ता का ट्रांसफर होगा। तब बात चल रही थी लोकतंत्र की, जनतंत्र की। तब बाबा साहब Ambedkar ने जनता में उन्नीस सौ, नाइनटीन फोर्टी वन को एक आर्टिकल लिखा। जो आर्टिकल समझना बहुत जरूरी है, उसका टाइटल मराठी में ये था, बुद्ध जयंती आणि तिचे राजकीय महत्व, मतलब बुद्ध की जयंती और उसका राजकीय महत्व क्या है। और वो पूरा बुद्ध के जीवनी के ऊपर था। और बाबा साहब ने बोला कि अगर भारत में जनतंत्र चाहिए, लोकतंत्र चाहिए, तो एक ऐसा डॉक्टर चाहिए कि जो डॉक्टर भारत का जो शरीर है उसको वो साफ करेगा। और एक ही डॉक्टर है जो भारत की जो, भारत में जो गंदगी उसको साफ कर सकता है, वो है भगवान बुद्ध। और उसके अंत में लिखा कि अगर भारत के लोगों को जनतंत्र चाहिए, लोकतंत्र चाहिए, तो ये महामंत्र उन्होंने ध्यान में रखना चाहिए। ये 1941 की बात है। कौन सा मंत्र ध्यान में रखना चाहिए? बुद्धं शरणम गच्छामि, धम्मं शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। और हम देखते हैं कि उसके बाद जो है काफ़ी जगह पे हमको बाबा साहब की जो बुद्ध धर्म के बारे में टिप्पणियां दिखती है, काफ़ी भाषण दिखते हैं, मराठी में काफ़ी है। फिर हम देखते हैं कि जब 1950s आया तो बाबा साहब ने 1950 में जब कॉन्स्टिट्यूशन का काम खत्म हो गया, उसके बाद बाबा साहब Ambedkar जो है बड़े एग्रेसिव हो गए कि बौद्ध धर्म को भारत में फिर से पुनरुज्जीवन, पुनरुज्जीवित किया जाए। तब हम देखते हैं कि उस वक्त जो है वो वर्ल्ड फेलोशिप ऑफ बुद्धिस्ट ये ऑर्गेनाइजेशन बन रही थी। उसकी पहली कॉन्फ्रेंस 1950 में हुई, जिसके one of the founders was G P Malalasekera. तो उस कॉन्फ्रेंस को जाने से पहले ऐसा मतलब दिल्ली में बाबा साहब Ambedkar ने वैयक्तिक दीक्षा जो है बौद्ध धर्म की ले ली थी 1950 में। क्योंकि बाबा साहब Ambedkar तो बौद्ध पहले से थे, जैसे बाबा साहब ने स्वयं कहा, उन वो 16 साल में बौद्ध बन गए थे। और उन्होंने ये टेस्टिमनी जो है एक बहुत बड़े भिक्षु को भी दी, जो उसने राहुल वालापोला, उसने बताया वर्ल्ड Buddhism मैगजीन में कि बाबा साहब Ambedkar ने उनको बताया कि मैं उन 16 साल की आयु में बौद्ध बन गया था। लेकिन उन्होंने दीक्षा जो है 1950 में ली और वो फिर उसके बाद कोलंबो गए। कोलंबो में काफ़ी लोगों से मिले और एक तो तय था कि बाबा साहब Ambedkar जो है वो बौद्ध ही बनेंगे। उन्होंने लोकनाथ को भी बताया था, एक इटालियन भिक्षु था, उसको 1936 में उसको बताया था, 1936 को मैं बुद्ध की तरफ आकृष्ट हूँ। फिर जैसे मैंने बताया कि बाबा साहब ने महाबोधि जर्नल में दो बड़े सुंदर आर्टिकल लिखे। एक आर्टिकल था कि भगवान बुद्ध और उसके धम्म का भविष्य क्या है, और एक दूसरा आर्टिकल लिखा था जो भगवान बुद्ध के ऊपर टीका की थी हिंदू कर्मठवादियों ने कि भगवान बुद्ध ने जो है वो औरतों के साथ जो है वो डिस्क्रिमिनेशन किया है। लेकिन एक बहुत सुंदर जो है article rise and fall of Hindu women, and who is responsible for it. एक अच्छा article, paper, research work Baba Saheb ने पेश किया, जिसमें दिखता है कि बाबा साहब कितने गहराई से सूत्र को पढ़ते थे। फिर बहुत सारे ऐसे एविडेंस है छप्पन तक आते हुए। मराठी विश्व में तो जो है बुद्ध के बारे में तो काफ़ी जानकारी आना शुरू हो गई थी, काफ़ी प्रबुद्ध भारत में लेख आते थे। एक दलित बंधु करके एक मैगजीन थी, वहाँ पे लेख आते थे। तो एक तैयारी जो है बौद्ध धर्म की जो है वो पूरी तरह से जो है वो हो रही थी। तो बाबा साहब ने जब मतलब 1956 में जो धर्मांतर किया, उसका जो संबंध है वो सिर्फ बौद्ध धर्म को रिवाइवल करने तक ही नहीं है। तो इस भारत में जो है वो जनतंत्र कैसे आए, जैसे उन्होंने 1941 में कहा था कि अगर भारत में जनतंत्र लाना है तो एक ही मंत्र है, बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि। 1950 के दशक में काफ़ी घटनाएं ऐसी हुई कि जिसमें बाबा साहब जो है वो बाबा साहब ने उस दिशा में कार्य करना शुरू कर दिया, लोगों की प्रिपरेशन करना। जैसे बुद्ध जयंती है वो तो 1950 के बाद मनाना शुरू हो गई थी। एक तो जयंती जो है बाबा साहब ने दिल्ली में भी मनाई थी बुद्ध की जयंती। तो ये तो तय था कि बाबा साहब Ambedkar जो है वो बुद्ध बने, बौद्ध बनेंगे। और उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी एट में जो है उन्होंने भिक्षु बोधानंद ने उनको एक किताब दी थी, इसेंस ऑफ Buddhism, जो बाबा साहब ने रिप्रिंट की थी, और उसके हर एक जो फ्रेम है, फोटोग्राफ डाले गए थे, वो बाबा साहब ने खुद डलवाए। और उस वक्त प्रिंटिंग करना बहुत डिफिकल्ट था, आज के समान नहीं था कि आप एक पीडीएफ फाइल बना के प्रिंट कर दो, तो फ्रेम टू फ्रेम जाना पड़ता था। तो बाबा साहब ने जो वो किताब पब्लिश करवाई इसेंस ऑफ Buddhism अंग्रेजी में। उसके बाद हम देखते हैं कि बाबा साहब ने 50 में ही शुरुआत की थी बुद्ध एंड धम्म लिखने के लिए। उसके पहले प्लानिंग थी उनकी, फोर्टीज़ में ही प्लानिंग थी कि भगवान बुद्ध के ऊपर मैं लिखूं, लेकिन 50 के बाद उन्होंने अपना जो समय है वो बुद्ध एंड धम्म लिखने के लिए दिया। तो ये बात ये दर्शाती है कि बाबा साहब ने जब बौद्ध धर्म लिया तो सिर्फ बाबा साहब को जो है वो एक धर्म को रिवाइव नहीं करना था, तो भारत की जो, भारत का जो जनतंत्र है उसको किस प्रकार मजबूत किया जाए। जैसे बाबा साहब ने कहा था कि 1950 के भाषण में कि आज हम एक कॉन्ट्रडिक्शन में जा रहे हैं, एक विरोधाभास में उतर रहे हैं कि हम पॉलिटिकल डेमोक्रेसी बन रहे हैं, राजनीतिक जनतंत्र बन रहे हैं, लोकतंत्र बन रहे हैं, लेकिन सामाजिक और आर्थिक हम नहीं है। तो बाबा साहब ने बुद्ध धर्म की तरफ देखा कि ये जो धर्म है ये धर्म सामाजिक जनतंत्र लाने के लिए मदद कर सकता है, क्योंकि बुद्ध धर्म का दूसरा नाम ही जो है वो है सामाजिक जनतंत्र। अगर गहराई से बौद्ध धर्म को पढ़ा जाए तो हमें दिखता है कि इसमें पूरे तत्व है कि जिन तत्वों के कारण जो है एक सामाजिक जनतंत्र आ, आ सकता है। और बाबा साहब ने स्वयं कहा कि जो समता, स्वातंत्र्य, बंधुत्व है, ये जो तत्व है ये मैंने फ्रेंच रिवॉल्यूशन से नहीं लिए।
चलिए।
तो कहाँ से लिए?
बुद्धा से।
मेरे गुरु बुद्ध से लिए। ये social philosophy, positive social philosophy, सकारात्मक सामाजिक तत्व ज्ञान जो है उसकी आधारशिला बुद्ध है। और उन्हें उस, उसमें और एक बात कही है कि जो नकारात्मक सामाजिक तत्व ज्ञान है वो मनुस्मृति से आता है।
हम्म।
तो अगर हमको मनु, मनु को काउंटर करना है तो भारत में बुद्ध को लाना पड़ेगा, क्योंकि जितना भारत में बौद्ध धर्म फैलेगा उतना मनु जो है अपने आप गायब हो जाएगा। तो और जितना मनु गायब होगा उतना भारत में संविधान जो है वो पूरी तरह से लागू होगा, भारत में जो सामाजिक जनतंत्र आएगा। तो वैसे देखते हैं कि बाबा साहब ने मतलब संविधान सभा में भी कहा है कि जो जन जनतंत्र है वो भारत के लिए नया नहीं है, ये बुद्ध के संघ में हमको मिलता है। तो इस परिप्रेक्ष्य में हम लोग देखते हैं बाबा साहब का जो समूचा जो अध्ययन है वो इस दिशा में था कि यहाँ के जो मेजॉरिटी लोग थे नाग थे।
तो नाग कौन लोग हैं?
देखिए, नाग अगर बाबा साहब के रिसर्च के दृष्टि से देखे जाएंगे तो भारत के जो है वो मूल निवासी है। और बाबा साहब ने ये बात बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में कही और नाग और आर्यों का जो है वो झगड़ा हुआ। लेकिन आर्यों का सामर्थ्य बढ़ने से पहले भारत के अंदर जो बड़े-बड़े पॉलिटिकल सिस्टम बने थे वो नागों ने बनाए थे, जैसे धनानंद और अशोक के पहले जो लोग थे, इवन अशोक भी नाग वंश से आता था। तो एक नागों का संबंध जो है वो है, जैसे आपने कहा तमिल, दमिल, और आज जो एविडेंस मिल रहे हैं वो बताते हैं कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी उसका जो बेस था वो था द्रविडियन सिविलाइजेशन। तो हम तीनों चीज़ों को ट्रायंगुलेट करेंगे तो हमको ऐसे पता चलता है कि जो श्रमण संस्कृति थी जो नागों ने बनाई थी, और हमें कहीं भी जाएंगे आपको एक नाग का सिंबल दिखेगा आपको। आप बोध गया जाइए, आप साउथ में जाइए, आप गुजरात जाइए, आप बिहार जाइए, कहीं भी जाइए आपको नाग मिलेगा बुद्ध के साथ। तो ये नाग मतलब कोई सरपंच से उसका ताल्लुकात नहीं, कम्युनिटी से ताल्लुकात है कि उस जमाने में टोटेम रहते थे। तो नाग नाम के लोग थे और उनका सेंट्रल इंडिया में उनका बहुत बड़ा प्राबल्य था, पूरे भारत भर में था, नेपाल तक था। तो ये जो नाग है ये भारत के मूल निवासी है जो बौद्ध धर्म को समर-, पूरा तरह से समर्थन देते थे।
टोटेम क्या होता है लोगों को?
टोटेम मतलब सिंबल होता है, जैसे मतलब चंद्रवंशी बोलते हैं, सूर्यवंशी बोलते हैं, जैसे तो सूर्य सिंबल होता है, किसी का चंद्र सिंबल होता है।
जैसे कि चाइनीज लोग कहते हैं कि हम ड्रैगन से।
तो चाइना में भी जो ये जो गया कंसेप्ट नागों का, चाइना में भी नाग मानते हैं, इंडोनेशिया भी मानते हैं, हर जगह पे नाग जो है कम्युनिटी का जो है वो सिंबल आपको मिलेगा।
नागों की बात है और एक डिबेट चलता है कि खुद को हमको क्या बुलाना है, दलित बुलाना है, मूल निवासी बुलाना है, बहुजन बुलाना है। तो मूल निवासी की बात आती है तो लोग कहते हैं कि हम जो है मूल निवासी हैं, यहाँ के इंडिजीनियस लोग हैं। तो उस मूल निवासी का क्या मतलब है? और फिर एक सवाल आता है आर्यन इन्वेजन का। फिर एक बात आती है जो बहुत बड़ा नैरेटिव अभी आ, बनाया जा रहा है कि आर्यन इन्वेजन नहीं हुआ है, एनसीईआरटी से वो टेक्स्ट जो है हटाए जा रहे हैं। बाबा साहब को बोला जाता है कि Baba Saheb denied Aryan invasion theory. So what is the truth?
देखिए, बाबा साहब ने जो है वो जो रेशियल थ्योरी है उसको उन्होंने नकारा है कि कोई ऐसा ब्लड है जो आर्यन है, ऐसा कोई ब्लड है जो नाग है, क्योंकि इतने सालों के बाद सारे लोग मिक्स होते हैं। लेकिन आर्यन और नाग एज अ कल्चरल रेस, इसको बाबा साहब ने नकारा नहीं है, इसके बहुत सारे सबूत हमको मिलते हैं। तो ये कल्चरल रेस होती है, जैसे रिवॉल्यूशन काउंटर रिवॉल्यूशन है, तो ये कल्चर है ब्राह्मणिकल कल्चर, उसके कुछ वैल्यूज है, उसके कुछ इथोज है, और एक कल्चर है नागों की कल्चर, उसके कुछ वैल्यूज है। तो जैसे मान लो कि अगर हम जिसकी बात कर रहे हैं कि आर्यों का आक्रमण हुआ या नहीं हुआ, ये सवाल गौण है। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है कि क्या भारत के अंदर ऐसी कल्चर है जो भारत में जो ओरिजिनल कल्चर थी उसके विपरीत है? तो उसका सवाल का जवाब मिलता है हाँ है, क्योंकि बौद्ध धर्म की जो संस्कृति है वो बौद्ध धर्म की संस्कृति ब्राह्मण संस्कृति से पूरी तरह से अलग है। ब्राह्मण धर्म जो है वो असमानता के ऊपर खड़ा है, सुपरमैन के ऊपर खड़ा है, आत्मा परात्मा परमात्मा के ऊपर खड़ा है। लेकिन बौद्ध धर्म नहीं है वैसा। बौद्ध धर्म की अलग संस्कृति है, उसके एविडेंस हमको मिलते हैं। अपने हमें वैदिक ब्राह्मणिज्म के एविडेंस नहीं मिलते, कहीं नहीं मिलते उसके। ऐसे कहते हैं कि वेद बहुत पुराने हैं, लेकिन कब लिखे गए? तो करीबन अभी 400-500 साल पहले वो लिखे गए। उसके पहले वेद लिखे गए नहीं लिखे गए उसका कोई सबूत नहीं है, बोलते ओरल ट्रेडिशन थी। लेकिन हमें जो है वो बौद्ध धर्म के हमें ठोस प्रमाण मिलते हैं, अशोक के शिलालेख मिलते हैं हमको। तो जो बात कह रहे हैं हम लोग कि दो संस्कृतियां थी भारत के अंदर, श्रमण और ब्राह्मण। और ये जो श्रमण और ब्राह्मण, आर्य और नाग, इनका जो संघर्ष है बहुत पुराना है। ये हमको हिंदुओं के पुराणों में मिलेगा, ये हमको तुम्हें जो है रामायण में मिलेगा, महाभारत में मिलेगा। जैसे महाभारत में है कि तक्षक जो है नाग वो बचा, बाकी पूरे नागों को जलाया गया। तो एक जिसको बोलते हैं इथनिक क्लिनसिंग, वो भारत के अंदर हुई है। भारत में जो बौद्ध धर्म खत्म किया गया है वो वायलेंस से किया गया है, वायलेंस हुआ है। तो जो बात है कि बाबा साहब Ambedkar ने जो आइडेंटिटी है, मूल निवासी आइडेंटिटी, उसको भी हमको देखना पड़ेगा। जैसे मान लो भारत में जब सेंसस हो रहा था तब 1910 के बाद 1911 के बाद जो तथाकथित जो अस्पृश्य समाज के लोग थे वो मानते थे कि हम जो है वो हिंदू नहीं है।
दस पॉइंट उन्होंने कुछ रखे थे आइडेंटिफाई।
वो तो दूसरी बात है, लेकिन हमारे लोग मानते थे कि हम हिंदू नहीं है। तो जैसे पंजाब में मंगूराम जी थे, उन्होंने बोला था कि हम आदि धर्मी है, धर्म आने से पहले हम हैं। यूपी में क्या हुआ, आदि हिंदू की आइडेंटिटी आ गई कि हम हिंदुओं के पहले हैं। और तेलुगु में आई आदि आंध्रा, हम आंध्रा से पहले हैं, आंध्रा जो उनके पहले। तमिलनाडु में आई कि हम आदि द्रविड़ा है। तो हमारे लोग मानते थे कि हम ब्राह्मणों से पहले है, हमारी जो धरोहर है वो ब्राह्मणों से पहले है। तो ये सब जगह पे हुआ है। जब बाबा साहब को पूछा गया कि आपका इसके बारे में क्या कहना है, तो बाबा साहब ने बोला है कि मुझे पता नहीं, I am not so sure, ठीक है। लेकिन अंत में हम लोग देखते हैं कि बाबा साहब ने बोला है रिवॉल्यूशन काउंटर रिवॉल्यूशन। बाबा साहब ने बनारस में आर्य और नागों के संघर्ष के बारे में बात की है, है कि नहीं? तो आइडेंटिटी बहुत कॉम्प्लेक्स होती है, हमको कौन से वक्त क्या आइडेंटिटी चाहिए ये हमें डिसाइड करना पड़ेगा। जैसे बहुत लोगों को दलित आइडेंटिटी से नफरत है, लेकिन ये आइडेंटिटी ने कम से कम भारत के जो समूचा पूरा समाज था उसको इकट्ठा लाने की बात की। जब एट्रोसिटी होती है तब आप जो है इस शब्द का इस्तेमाल करते हैं कि शोषित समाज क्या होता है। जैसे बहुजन है, तो जैसे बहुजन समाज की जो उपज है वो हमको दिखती है कि यूपी में ये बहुत शब्द चला नाइनटीन सिक्सटीज में, बहुजन समाज पार्टी आने से पहले, राइट। बहुजन कल्याण प्रकाशन था, प्रेस थी, और हमारे लोग बहुजन शब्द की बात करते हैं, महाराष्ट्र में बहुजन शब्द की बात होती थी। तो जब हम पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन की बात करते हैं तब ये बहुजन शब्द बहुत क्रांतिकारी है कि क्या होता है बहुजन। अभी बहुजन शब्द प्रचलित हुआ है कि जो भी ओबीसी है, एससी है, जो भी माइनॉरिटीज है, उनको इकट्ठा लाने वाली आइडेंटिटी है। मूल निवासी आइडेंटिटी का अपना एक इस्तेमाल है, आदि हिंदू आइडेंटिटी का अपना एक इस्तेमाल है। अगर आदि हिंदू आइडेंटिटी नहीं होती तो स्वामी अच्युतानंद जो है अपने लोगों को यूपी में इतना मोबिलाइज नहीं कर सकते थे। तो हर एक आइडेंटिटी का हमको कब प्रयोग करना है, उसका पर्पज क्या है, वो ढूंढना बहुत जरूरी है, राइट। तो अलग अलग है, पॉलिटिकल राजनीतिक क्षेत्र में तो बहुजन आइडेंटिटी है, कल्चरल आइडेंटिटी हमारी बौद्धों की है, लेकिन सिर्फ बौद्ध ही हमारी कल्चरल आइडेंटिटी नहीं, तो हमारी आइडेंटिटी जो है, जो बौद्ध धर्म के जो संत थे जैसे कबीर, रैदास, इनको भी समझना हमें जरूरी है। आदि ग्रंथ, उसको भी समझना हमें जरूरी है, क्या लिखा है आदि ग्रंथ में, कबीर की कितनी वाणी है उसके अंदर, नामदेव की कितनी वाणी है, क्या रिबेल रिबेलियन हुआ है उसके अंदर। तो मेरे ख्याल से जो हमें जो है ना बाबा साहब का जो है वो टोटल थॉट प्रोसेस हमको समझना पड़ेगा कि कौन से वक्त किस आइडेंटिटी का इस्तेमाल करना है। कल्चर बोलते हो तो हमको किस आइडेंटिटी का इस्तेमाल करना है। दलित कल्चर नहीं हो सकता, लेकिन बौद्ध धर्म एक कल्चर हो सकता है। लेकिन जब समाज प्रताड़ित हो रहा है मान लो उड़ीसा में, तो हम ऐसा नहीं कह सकते कि एक बौद्ध के ऊपर वह अत्याचार हो रहा है। हमें कोई ना कोई शब्दावली का प्रयोग करना पड़ेगा, हमको करना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा कि दलितों के ऊपर वह अत्याचार हो रहा है। तो अलग अलग जगह पे अलग अलग आइडेंटिटी का प्रयोग अलग अलग उद्देश्य के लिए हमको करते आना चाहिए।
बाबा साहब का इस पे क्या ओपिनियन था कि आर्यन इन्वेजन हुआ या फिर नहीं हुआ?
देखो, बाबा साहब ने Aryan Invasion Theory को जो है वो एक साइंटिफिक तरीके से समझा कि इतने बड़े भूभाग के ऊपर जो है वो मुट्ठी भर लोग जो है वो आक्रमण नहीं कर सकते, ना उनको पराजित कर सकते। तो उसके क्या कारण है, कैसे, मतलब आर्यन तो भारत में आए, ये तो बात सच है,
बाबा साहब ने एक्सेप्ट किया?
इसको तो बाबा साहब ने एक्सेप्ट किया नहीं तो आर्य और नागों की बात ही नहीं कर सकते बाबा साहब। जब बाबा साहब ने बात की आर्य और नागों की और उनके बीच के संघर्ष की, वो तो हर जगह दिखता अपने को।
हुआ शूद्रास में भी ऐसे रेफरेंसेस है।
हुवर शूद्राज में दिखता है, हुवर अनटचेबल्स में दिखता है, रिवॉल्यूशन एंड काउंटर रिवॉल्यूशन में दिखता है, है कि नहीं, बहुत सारे स्पीचेस में दिखता है। लेकिन जब हम भारत के आज जनतंत्र की बात कर रहे हैं तो हमको ये जो जो आइडेंटिटीज है वो इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट है इंडियन फर्स्ट, इंडियन लास्ट। लेकिन इंडियन कौन है? जो समता, स्वातंत्र और बंधुत्व को मानता है वो इंडियन है। भारत का नागरिक बनने की जो टेस्ट है वो ये है कि हर इंसान जो समता, स्वतंत्र, बंधुत्व, न्याय, डिग्निटी इसको मानता है वो भारत का नागरिक है। तो क्या जो इंडियननेस है वो ब्राह्मण धर्म से आ सकता है? जो धर्म ही जो है वो बताता है कि इनइक्वालिटी वो कभी नहीं ला सकता। तो फिर कौन सी ऐसी धर्म की विचारधारा है जो इसको पूरक है? इंडिया की आइडेंटिटी ही जो है वो बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई है। अगर सम्राट अशोक नहीं होते तो इतना बड़ा जो पॉलिटिकल जम्बूद्वीप है वो नहीं बनता। तो ये बात मैं नहीं कहता, एक बहुत बड़े विद्वान है चार्ल्स एलन, वो कहते हैं कि सम्राट अशोक जो है वो भारत के फाउंडिंग फादर है। जैसे बाबा साहब आधुनिक भारत के फाउंडिंग फादर है। जनतंत्र लाने के लिए बाबा साहब ने जो कोशिश की है 1920 से लेके 1950 तक कि सबको मत का अधिकार हो, सारे कम्युनिटी को जो है वो अधिकार मिले गवर्नेंस में। तो ये अगर हम गहराई से देखेंगे तो भारत का भविष्य जो है वो बुद्ध से जुड़ा हुआ है। पास्ट भी बुद्ध से जुड़ा था और भविष्य भी जो है वो बुद्ध से जुड़ा है। जितना भारत में बौद्ध धर्म फैलेगा उतना भारत में जनतंत्र की जो जड़ें हैं वो गहराई में जाएंगी।
जो चार्ल्स एलन का बुक है इंडियाज लॉस्ट एम्परर अशोका, तो उसमें वो बताते हैं प्रिंसेप के बारे में, अलेक्जेंडर के बारे में, अलेक्जेंडर कनिंघम के बारे में कि उन्होंने एक्सकेवेशन किया, प्रिंसेप ने जो है कॉइन्स डिसाइफर किए, तो एक हिस्ट्री जो है आ, वो निकल के आई,
सही बात है।
क्योंकि हिस्ट्री जो है मिट चुकी थी, Buddhism के बारे में नहीं पता था, तो कहीं ना कहीं से डॉट्स कनेक्ट किए जा रहे थे कि बुद्धा कौन है, ये स्टैचू निकल रहा है तो किसका निकल रहा है, ये शिलालेख निकल रहे हैं तो किसके शिलालेख हैं, क्या लिखा हुआ है। तो एक पजल सा था। तो धीरे धीरे ये पजल जो है सॉल्व किए गए। तो ये Buddhism अचानक से रिवाइवल होता है नाइनटीन फिफ्टीज़ में तो उससे पहले का क्या स्ट्रगल रहा?
देखिए, उसके उसके पहले जो है, जैसे हम देखेंगे कि जो अंग्रेज आर्कियोलॉजिस्ट थे या फिर जर्मन आर्कियोलॉजिस्ट थे, उन्होंने काफ़ी एक्सकेवेशन किया और जो अशोक की जो लिपि है वो पढ़ी, उससे पता चला कि कहाँ पे क्या है। लेकिन उतना पर्याप्त नहीं था। शुआनजांग जो चाइनीज़ पिलग्रिमेज था, उसने पूरा भारत का रिकॉर्ड किया करके रखा था। उसकी किताब देख के फिर उन्होंने देखा कि इतना किलोमीटर यहाँ चलने के बाद ये है, उतना किलोमीटर वहाँ चलने के बाद वो है। लेकिन जो भारत में जो बौद्ध धर्म था, अभी कुछ उसकी मान्यताएँ जो है वो बदल रही है। पहली चीज़ ऐसे है कि क्या भारत से बौद्ध धर्म खत्म हुआ? ये सबसे बड़ा सवाल है। अगर भारत से अगर बौद्ध धर्म अगर खत्म हुआ, अगर हम ऐसा मानते हैं, तो कबीर रैदास की वाणी में हमको बुद्धिस्ट कंसेप्ट क्यों मिलती है? जैसे सहज, ये बौद्ध शब्द है, शून्य, ये एक्सक्लूसिवली बुद्धिस्ट फिलोसॉफी। सदगुरु, ये इतिहास में पहली बार बुद्ध के लिए बोला गया है, इसकी एविडेंसेस है। दोहा, ये शब्द ही बुद्ध धर्म से आता है। दोहा लिखने वाले पहले लोग नाइन्थ सेंचुरी में बुद्धिस्ट लोग थे। बाद में हम बोलते कबीर के दोहे, बाद में हम बोलते रैदास जी की वाणी। वाणी, वचन, ये भी बुद्ध धर्म की धरोहर है। बुद्ध वाणी बोलते हैं हम लोग, बुद्ध वचन बोलते हैं। तो भारत से क्या बौद्ध धर्म पूरी तरह से लुप्त हुआ कि कौन से फॉर्म में था? तो वो संत धर्म में हमको बौद्ध धर्म दिखता है। आप कोई भी संत का साहित्य उठा के देखिए, नॉन ब्राह्मण संत, उसमें आपको बौद्ध धर्म की पूरी फिलोसॉफी मिलेगी। नंबर एक। नंबर दो, ऐसा भी प्रमाण मिला है कि चौदहवें, फोर्टीन और फिफ्टीन सेंचुरी में बोध गया में महंत था जिसका नाम था सारिपुत्र। महाराष्ट्र में फिफ्टीन सेंचुरी में बौद्ध धर्म मौजूद था, उसके प्रमाण मिले हैं जैन साहित्य में कि बौद्ध धर्म के सोलह जो है वो समुदाय थे और उनके नाम जो है वो अस्पृश्य समाज से मैच होते हैं।
जैसे?
वासनिक, कविश्वर, इच्छा भोजनिक, सात घरे जो सात घर से जाके खाना खाते हैं, नौ घरे जो नौ घर से जाके खाना लेते हैं। तो ऐसे बौद्धों के जो है सिक्सटीन संप्रदाय थे फिफ्टीन सेंचुरी में महाराष्ट्र में। तो एक बात से पता चलती है कि जो जो नैरेटिव क्रिएट करते हैं कि भारत से पूरा Buddhism चला गया, ऐसा नहीं है। तो बाबा साहब नहीं कहते कि यहाँ पे भगवान बुद्ध को पासपोर्ट और वीजा की जरूरत नहीं है, जड़े है, थोड़ा पानी डाल दिए तो बोधि वृक्ष फिर से आ जाएगा, ऐसा बाबा साहब कहते हैं। फिर हम लोग देखते हैं साउथ में हमारे बड़े नेता थे आयती थास, उन्होंने पहली बार सिद्धांत माई करे थे कि भारत में untouchability is the result of conflict between Buddhism and Brahmanism. Ayothithas जो परियार समाज के थे और बहुत बड़ा बौद्ध आंदोलन उन्होंने खड़ा किया था साउथ में, कोलार में, जहाँ बाबा साहब गए थे। श्रीनिवास जो थे बाबा साहब के साथी तमिलनाडु से, वो तो बौद्ध धर्मी थे। तो जब हम ऐसा देखेंगे, इस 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 एविडेंस के तौर पर हम देखेंगे तो हमें ये बात पता चलती है कि बाबा साहब के पहले जो है वो बुद्ध धर्म जो है वो इधर उधर पनपना शुरू हो गया था, लेकिन मास मूवमेंट नहीं थी। जैसे मान लो बोधानंद साहब भिक्षु बने, आनंद कौशल्यान भिक्षु बने, राहुल संस्कृतयान भिक्षु बने, लेकिन वो जनता का धर्म नहीं था।
वो छोटे छोटे पॉकेट में था और उसकी क्लियर थियोराइजेशन और अंडरस्टैंडिंग नहीं बनी थी जो बाबा साहब ने बनाई। तो बाबा साहब ने जो क्या किया कि जो ऐसे मतलब जो थोड़ा थोड़ा बाहर आ रहा था उसको मास में कन्वर्ट कर दिया। और जो मास कन्वर्जन है उसकी एक अहमियत है। वर्ल्ड के इतिहास में एक दिन में इतने लोग किसी धर्म में कभी कन्वर्ट नहीं हुए।
नहीं।
और बाबा साहब उसको बोलते हैं कि ये कन्वर्जन भी नहीं है, ये तो हम हमारा जो ओरिजिनल घर है उसमें जा रहे हैं।
तो ये बात की एविडेंसेस क्या है कि जो अनटचेबल्स हैं वो वापस अपने जो है धर्म में जा रहे हैं जो कि Buddhism है।
देखिए, पहली बात ऐसे कि अगर आपने who were untouchable पढ़ा रहेगा तो पहली बार जो है वो अनटचेबल जो ब्राह्मण लोग मानते थे वो बौद्ध भिक्षु को मानते थे। तो मृच्छकटिका करके, मुद्रा राक्षस करके एक लिखी हुई किताब है मृच्छकटिका, उसमें ये बड़ी इंटरेस्टिंग है वो। तो उसमें दो ब्राह्मण रहते हैं और वहाँ से बौद्ध भिक्षु आता आते रहता है दूर से, तो बोलते हैं इससे नज़र से, इससे इसको मत देखो, इसको देखने के बाद हम पॉल्यूट हो जाएंगे। तो अगर हम देखेंगे इस चीज़ों को तो उसके बहुत सारे प्रमाण हैं आपको ब्राह्मण साहित्य में मिलेंगे कि किस प्रकार बौद्धों को उन्होंने अनटचेबल कहा है, अस्पृश्य कहा है। जैसे मान लो अभी चमार समाज का अपना इतिहास है, पराया समाज का अपना इतिहास, जैसे मान लो साउथ में पराया समाज की खोज बीज करने के बाद पता चला कि वो तो बौद्ध था। महार जो समाज था, महार समाज का पहले नाम महार नहीं था, परवारी था। उसके अगर हम लोग और रूट्स ढूंढेंगे तो हमको बहुत सारे ऐसे एविडेंसेस मिलेंगे कि इसकी खुद की कल्चर है, इसकी कल्चर हिंदू धर्म की कल्चर नहीं है। जब हम लोग चमार समाज को देखेंगे, रईदासियों को देखेंगे, तो उनकी कल्चर बहुत अलग है, उनको हम हिंदू नहीं कह सकते। जो अभी बाद में जो प्रोपागेंडा हुआ है कि रैदास हिंदू है, कबीर हिंदू है, ऐसा नहीं है। तो हमें जो है बाबा साहब की तरह जो है वो गहराई से चीज़ों को समझना पड़ेगा।
जैसे कि सेक्ट की जब बात आती है तो आ, कुछ लोगों का कहना है कि जो रैदास हैं, जो कबीर हैं, वो एक परंपरा से आ रहे हैं, आजीवक परंपरा से। तो ये और Buddhism से कितना डिफरेंट है?
जो आजीविका परंपरा तो भारत से बहुत पहले गायब हो गई है। मतलब ऐसा मैं तो कभी कभी वाणी में नहीं देखा, कबीर वाणी में और रैदास वाणी में कि आजीविका का जिक्र भी आया है। उनकी इसमें जो जिक्र आता है, जैसे मैंने कहा शून्यता, सहज, बाद में आ, जो मेडिटेशन स्टेज की जो बात करते हैं वो वो पूरे बुद्ध धर्म से ही अपने को हम उसको तोल सकते हैं। और तुलनात्मक पढ़ाई करने के बाद उनको पता चलता है कि वो एक ही विचारधारा है। क्योंकि जैसे मैंने कहा सिद्धनाथ ये परंपरा थी, और सिद्ध जो थे 84 सिद्ध, वो 84 सिद्ध जो है वो उसकी पूरी जीवनावली हमें तिबेटन साहित्य में मिलती है। उसमें और एक इंटरेस्टिंग सिद्ध थे चमारीपा, चमारीपा नाम के सिद्ध थे। एट्टी फोर सिद्ध में एक और सिद्ध थे चमारीपा, वीरूपा, ऐसे बहुत सारे सिद्ध थे। और उसी के जो विचारधारा है, वही जो तत्व प्रणाली है, उसके वाहक हैं, देख सकते हैं रैदास और कबीर को। मेरे पढ़ने में नहीं आया कि वो आजीविका, क्योंकि आजीविका तो खत्म हो गया था, लोकायत जो बोलते हैं खत्म हो गया था वो तो उस वक्त था ही नहीं। तो मेरे ख्याल से जो चीज़ें हैं वो ये है कि अगर हमें धर्म की बात कर समझनी है तो हमें ये समझना पड़ेगा कि क्या तीन प्रतिशत लोग जो है जो उन जिनका धर्म लोगों को गुलाम बना सकता है वो गुलामों का धर्म हो सकता है क्या? तो सवाल आता है आ, हिंदू कौन है? तो ज्योतिबा साहब फुले साहब ने कहा है कि हिंदू जो है वो ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई कृत्रिम मतलब आर्टिफिशियल आइडेंटिटी है, उनका गेम प्लान है। ऐसा कौन बोलते हैं? फुले साहब बोलते। तो हमें हिंदू शब्द को डिकंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा, हिंदू कौन है? जो बाबा साहब ने किया हु रिडल्स इन Hinduism लिख के।
हम्म।
उन्हें पहला सवाल पूछा कि ठीक है आप मुसलमान हैं तो आपका एक रिचुअल होता है, आप अगर क्रिश्चियन है तो आपका रिचुअल होता है, अगर आप बुद्धिस्ट है तो आपको त्रिशरण को शरण जाना पड़ता है। कौन सा ऐसा रिचुअल है जो आपको हिंदू बनाता है?
उसके बाद वो फर्दर जो है क्वेश्चन करते हैं, ऐसा बाबा साहब लिखते हैं कि
तो सवाल है कि हिंदू कौन है, क्या चीज़ है जो आपको हिंदू बनाती है? तो जैसे मान लो शूद्र है जिसको हम ओबीसी कहते हैं, उनके लिए तो कोई रिचुअल है ही नहीं उन लोगों के लिए। रिचुअल किसके लिए है? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य लोगों के लिए, उपनयन का जो उसको बोलते हैं टॉइस बॉर्न, द्विज, ठीक है।
द्विज।
तो फिर ये, ये भारत का जो मतलब पचास प्रतिशत तबका है वो तो हिंदू है ही नहीं टेक्निकली, तो कौन है वो? तो भारत के अंदर धर्म जो है इसकी बड़ी ब्लैंकेट डाली गई है। बहुत सारे पंथ है भारत के अंदर, जैसे महाराष्ट्र में वारकरी पंथ है, हम उसको हिंदू नहीं बोल सकते, उसकी विचारधारा अलग है। कर्नाटका में है, कर्नाटका में अपने बसवन्ना अलग है वो विचार प्रणाली, उसको हिंदू धर्म नहीं कह सकते।
हम्म। लेकिन <clears throat> लेकिन अभी लेकिन अभी जब हम देख रहे हैं कि एक हिंदू राष्ट्र के निर्माण की बात हो रही है तो सबको हिंदू बनाया जा रहा है, उसमें कितनी बड़ी चुनौती आपको लगता है कि ये जो बाबा साहब का सपना था प्रबुद्ध भारत का, और जो जैसे कि कहा जा रहा है कि Buddhism की घर वापसी, तो उसके लिए क्या होप्स हैं और क्या चैलेंजेस हैं?
देखिए, कितना भी आप प्रोपागेंडा करेंगे लेकिन भारत की एक सच्चाई है कि भारत में हजारों की तादाद में जो है वो सोशल मूवमेंट जिंदा है। आप पॉलिटिकल मशीनरी पैसे के आधार पे कुछ खड़े करना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे तबके भारत के अंदर कि जो एक सामाजिक आंदोलन को चला रही है। काफ़ी तबके ऐसे, सिर्फ वो शेड्यूल कास्ट में नहीं है, तो आज हमको ट्राइबल समाज में दिखते हैं। जैसे मान लो हेमंत सोरेन को जब जेल में डाला गया तो हेमंत सोरेन ने क्या, हेमंत सोरेन ने क्या बोला कि हमें बाबा साहब के दिखाए हुए मार्ग पे चलना पड़ेगा, हम ट्राइबल लोगों को बौद्ध धर्म में कन्वर्ट होना पड़ेगा, तभी हम ये हिंदुत्व से मुक्त हो सकते हैं। हेमंत सोरेन अभी कुछ पहले महीने, कुछ महीने के पहले की बात है।
तो 1956 में बाबा साहब ने कन्वर्जन किया, उसके बाद जो है अब जो वो लोग converted हुए थे उनको नव बौद्ध कहा जाता है, नवयानिस्ट कहा जाता है, नवयाना के फॉलोअर कहा जाता है। तो ये नवयाना क्या है? बाबा साहब ने आ, किसी बुद्धिस्ट सेक्ट में कन्वर्ट किया, महायाना में, थेरवादा में, या फिर उन्होंने एक जो है नया जो है ज्ञान, नया व्हीकल जो है जिसको नवयान कहा जाता है, वो चालू किया?
देखिए, बाबा साहब जो है वो बाबा साहब कोई नया आयाम नहीं बना रहे थे, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि बाबा साहब का बौद्ध धर्म के बारे में इतना गहरा अध्ययन था, पाली त्रिपिटक और बहुत सारी किताबें बाबा साहब ने Buddhism की पढ़ी थी और बहुत सालों से पढ़ते थे। तो बाबा साहब की जो बौद्ध धर्म के बारे में अंडरस्टैंडिंग थी बड़ी गहरी थी, बहुत गहरी थी, और उन्होंने सारे तत्वों को बड़े गहराई से समझा था। प्रॉब्लम क्या होता था, प्रॉब्लम क्या है कि जो बुद्ध की जो शिक्षा है उसको बहुत सारे लोगों ने गलत गलत मिस इंटरप्रेट किया है। जैसे मान लो कि जब कम्युनिज्म फैल रहा था बुद्धिस्ट राष्ट्र में, तो बाबा साहब ने कहा कि अगर आप भारत बुद्ध की फिलोसॉफी को देखोगे सही तरीके से तो ये जो है ये कम्युनिज्म का, कम्युनिज्म से कई गुना बेहतर है। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि बुद्ध की जो शिक्षा है उसको आज नई तरीके से नई परिप्रेक्ष्य में इंटरप्रिट करने की जरूरत है। ये काम है, तो ये कोई नया इंटरप्रिटेशन नहीं है। तो जो बुद्ध के प्रिंसिपल्स है उसको आज हम कैसे लागू कर सकते हैं जब पूरी परिस्थिति बदल गई है। बुद्ध के जमाने में परिस्थिति अलग थी, आज की परिस्थिति अलग है। तो इस बदलते परिप्रेक्ष्य में क्या भगवान बुद्ध का धर्म साइंटिफिक साइंस को साइंस के साथ टिका रह सकता है, या साइंस बढ़ेगा तो धर्म खत्म हो जाएगा, जैसे बौद्ध धर्म का हुआ, अलग धर्म का हुआ, जैसे क्रिश्चियनिटी गॉड कंसेप्ट उसको चैलेंज हुआ, बहुत सारी कंसेप्ट उसको चैलेंज हुआ। लेकिन क्या बौद्ध धर्म साइंस को कंपेटेबल है क्या? क्या बौद्ध धर्म डेमोक्रेसी को कंपेटेबल है क्या?
जैसे कि एक बहुत बड़ा चेंज माना जाता है बाबा साहब के द्वारा Buddhism में रिबर्थ को लेके, कि बाबा साहब का जो इंटरप्रिटेशन था रिबर्थ को लेके वो क्या था, और जो बाकी का Buddhism जो ट्रेडिशनल Buddhism कह लें हम, तो उनका क्या मत है रिबर्थ पे? क्योंकि जब हम देखते हैं दलाई लामा की बात होती है तो दलाई लामा जो है वो इनकारनेशन होते हैं, तो क्या हम कॉन्ट्राडिक्शन देखते हैं इस चीज़ में?
देखिए, ये जो रिबर्थ है कि एक ही आदमी बार बार निर्माण होगा, वो भगवान बुद्ध नहीं मानते। एक ही आदमी बार बार नहीं आ सकता, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो इसका मतलब यह है कि आत्मा है, तो दुनिया में कोई ऐसा परमानेंट चीज़ नहीं है, सारा फ्लो में है। एक चीज़ दूसरी चीज़ को बनाती है, दूसरी चीज़ चीज़ तीसरी चीज़ को बनाती है। तो ये एक चीज़ परमानेंट जो है, जैसे हम छोटे थे और आज जो हम हैं, तो ऐसा कोई आत्मा नहीं है कि जो उस वक्त भी था अभी भी है। हमारा बॉडी बदल गया है, हमारे सोचने का तरीका बदल गया है, सारी चीज़ें बदलती है। ठीक है, तो पैटर्न्स होते हैं अलग अलग और उसके पीछे कॉज एंड इफेक्ट होता है। हम जब मरते हैं तब हम देखते हैं बॉडी को जलाते हैं, तो वही बॉडी कैसे आ सकती? Not possible. तो जो पुनर्जन्म की बात की है वो की है कि पैटर्न्स का रिकरेंस होना। जैसे मान लो कि कर्म है, तो बाबा साहब कहते हैं कि जो कर्म है वो कर्म जो है वो डिसाइड करते हैं कि समाज व्यवस्था कैसी हो।
अगर हम अच्छा कर्म करते हैं तो उसका परिणाम क्या होता है?
जिसमें बाबा साहब बात करते हैं कम और कम विपाक की।
अगर हम अच्छा कर्म करते हैं तो किसका इसका बेनिफिट किसको होता है? जैसे आप पंचशील का पालन करेंगे तो बेनिफिट किसको होगा?
लोगों को भी होगा, हमको भी होगा।
दोनों को होगा। उससे समाज व्यवस्था बदलेगी। अगर हम सुपरस्टिशन नहीं रहेंगे, जैसे चीज़ों को वैसे देखेंगे तो क्या होगा? समाज में जो झूठ फैल रहा है वो कम होगा।
कम होगा।
तो बाबा साहब कहते हैं कि जो कर्म है वो इंस्ट्रूमेंट ऑफ मोरल ऑर्डर है, और कर्म और रिबर्थ का संबंध नहीं है। बाबा साहब ने डीलिंग कर दिया उसको। तो रिबर्थ ऑफ what, ये सवाल बाबा साहब ने खड़ा किया। किसका पुनर्जन्म होगा? आंखों का पुनर्जन्म होगा, शरीर का पुनर्जन्म होगा, किसका पुनर्जन्म होगा? सवाल तो ये आएगा ना।
कॉन्शियसनेस का।
क्या कॉन्शियसनेस जो है वो रूप के सिवाय खड़ी हो सकती है? नहीं हो सकती। तो कॉन्शियसनेस को आप बॉडी से निकाल के देख नहीं सकते, क्योंकि वो खड़ी नहीं हो सकती बिना बॉडी के।
तो फिर <clears throat> जो दलाई लामा बात करते हैं रीइंकार्नेशन की, वो क्या चीज़?
वो उनकी धर्म की बात है, टिबेटन बौद्ध धर्म में जो भी देखिए धारणा है उनकी बात है। लेकिन Buddhism में कंपलसरी नहीं है कि आप पुनर्जन्म में विश्वास रखो। Buddhism में किसी चीज़ के ऊपर विश्वास रखने की जरूरत नहीं है। आपको प्रैक्टिस करनी है और आपके अनुभव से जानना है कि बात सही है या गलत है।
तो बोधिसत्व की जब बात आती है, पारमिताओं की बात आती है, दस पारमिताओं की, तो कहा जाता है कि दस पारमिताएं जो हैं पहले से चलती आ रही होती हैं, जो एक एक पारमिता, पारमी जो है मतलब घड़ा है, वो अलग-अलग उनके शील हैं और तो हर जन्म में जो है वो फिल होती हैं। तो वो क्या रिबर्थ को नहीं दर्शा रही हैं?
देखिए, जब डार्विन का जब ये आया इवोल्यूशन, तो उसने रिबर्थ को सबसे बड़ा चैलेंज किया कि हम आए कहाँ से, तो हम उत्क्रांत हुए, हमें हम जो है इवोल्यूशन से यहाँ तक आए हैं। और बाबा साहब Ambedkar इवोल्यूशन को मानते थे, बाबा साहब Ambedkar डार्विन के इवोल्यूशन को मानते थे, तत्वों को मानते थे। तो हम आए कहाँ से? तो करोड़ों साल छोटी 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 बातें होती है, उसकी परिणति होती है कि कॉम्प्लेक्स ह्यूमन बीइंग तैयार होता है। साइंस के आधार पर देखेंगे तो साइंस ने बता दिया है कि ह्यूमन बीइंग कैसे आया है, पैदा होता है तो क्या होता है, ठीक है। तो हमें मेरे ख्याल से जो है इस जो सवाल है कि पुनर्जन्म है नहीं है, उससे इम्पोर्टेंट सवाल है कि क्या हम इसी लाइफ में अच्छा जीवन जी सकते हैं, सोचे बगैर कि मेरे मरने के बाद क्या होगा। तो सारे जो धर्म है एक्सेप्ट Buddhism, उसमें स्टोरी होती है कि मैं कहाँ से आऊँ और कहाँ जाऊँगा। तो बाइबल को लेंगे, वहाँ जेनेसिस होती है। हिंदुओं में तो अलग जेनेसिस है, ब्रह्मा के मुँह से ये पैदा हुआ वो पैदा हुआ। लेकिन Buddhism में ऐसा नहीं है। Buddhism में जेनेसिस की स्टोरी ऐसी नहीं है, है ही नहीं,
कैसी है? तो is Buddhism silent on this?
Silent नहीं है। देखो, जो आंसर जो है उस वक्त नहीं दे सकते थे, आज हम दे सकते हैं।
है कि नहीं? डेवलप होती है। सारे आंसर जो है आप भगवान बुद्ध से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। उनका डोमेन क्या है भगवान बुद्ध का? कि मन को बदलना। और उन्होंने माइंड चेंज की टेक्नोलॉजी दी है। भगवान बुद्ध ने ये प्रॉमिस किया है कि, कि मैं तुमको थियरी ऑफ रिलेटिविटी समझाऊंगा, मैं तुम्हें इवोल्यूशन समझाऊंगा, मैं तुम्हें इंटरनेट समझाऊंगा। भगवान बुद्ध का सबसे बड़ा गिफ्ट है ह्यूमैनिटी को कि हम अपने दिमाग को, अपने मन को कैसे परिवर्तन कर सकते हैं, उसको कैसे और उत्क्रांत कर सकते हैं, कैसे हम फ्री सक फ्री हो सकते हैं, कैसे मुक्त हो सकते हैं, वो भगवान का आपको वरदान है। ऐसे हमें झमेले में नहीं पड़ना है। हमें चार चीज़ की तरफ ध्यान देना है कि क्या बौद्ध धर्म से डेमोक्रेसी कैसे स्ट्रांग हो सकती है, क्या बौद्ध धर्म से हमें आर्थिक सुबत्ता आ सकती है, क्या आ सकती है, इसके बहुत सारे एग्जाम्पल है बाहर के देशों में। क्या बौद्ध धर्म से जो है हम जो है साइंटिफिक जो स्पिरिट है उसको लेके चल सकते हैं, समता, स्वतंत्रता, बंधुत्व प्रस्तावित हो सकती है क्या? ये तो खोज बीज की, ये तो साइंस बताएगा कि मृत्यु के बाद क्या होता है, आज तक कोई उसका जवाब नहीं दे पाया। तो ये जो सवाल है इसको भगवान बुद्ध ने बोला है कि ये सवाल बेनिफिशियल नहीं है, ये सवाल आपके दुख को दूर करने के लिए बेनिफिशियल नहीं है। मैं कहाँ से आया हूँ, मैं मरने के बाद कहाँ जाऊँगा, अभी यहाँ है तो हम यहाँ पे रह के ही बुद्ध धर्म को पालन करके, प्रैक्टिस करके हम यही जान सकते हैं रियलिटी।
तो बहुत बहुत शुक्रिया जो है हमसे बात करने के लिए, टाइम देने के लिए। मैं हूं मनीष और कैमरे के पीछे हैं हितेश। साथ में बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय भीम।